दोस्तों किसी भी नंबर की डिटेल निकालने के लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है मोबाइल। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी या फिर दोस्तों डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दे रखा है, आप वहां से सीधे इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों प्ले स्टोर पे भी आप देख सकते हैं 1 मिलियन इसके डाउनलोड्स हैं और 4.4 की इसकी रेटिंग है। और दोस्तों आप इसके रिव्यू भी पढ़ सकते हैं, यहाँ पे आपको बहुत अच्छे अच्छे रिव्यू यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है और आप इसके द्वारा किसी भी नंबर की डिटेल निकाल सकते हैं, कॉल हिस्ट्री निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। और दोस्तों मैंने इसे पहले ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं आपको इसे यूज़ करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से हम किसी भी नंबर की डिटेल इसके द्वारा निकाल सकते हैं। तो दोस्तों हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे लैंग्वेज मांगता है तो हम यहाँ पे इंग्लिश चूज़ कर लेते हैं। और दोस्तों ये एप्लीकेशन जो है मेड इन इंडिया है, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये मेड इन इंडिया एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे कुछ परमिशन आपको देनी होंगी, तो हम परमिशन दे देते हैं और अलाउ कर देते हैं। दोस्तों अलाउ करने के बाद हमें यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कराना होगा, तो हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं और दोस्तों इसे वेरीफाई कर देते हैं। ओके। और दोस्तों यहाँ पे जिस नंबर की हमें डिटेल चाहिए वो यहाँ पे हमें वेरीफाई करना होगा। तो हमने यहाँ पे वेरीफाई कर लिया है अपने नंबर को और यहाँ पे कुछ परमिशन है उन्हें भी हम दे देते हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे और इस मोबाइल बैलेंस चेकर को हम अलाउ कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसे अलाउ कर दिया है। और दोस्तों उसके बाद जो है मेरे पास इस टाइम दो सिम हैं मेरे मोबाइल में, एक है जियो का, एक है एयरटेल का। तो हम किसी भी नंबर की यहाँ पे डिटेल निकाल सकते हैं, चाहे वो जियो का हो या फिर एयरटेल का हो। तो दोस्तों हम जो है एयरटेल के नंबर की डिटेल निकालते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे बिल और कॉल डिटेल का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बिल पे जाएंगे इसके लिए। और दोस्तों बिल पे जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है गेट बिल बाय ईमेल, तो इसके द्वारा हम डिटेल निकाल सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है ऑप्शन दे रखा है 7 डेज़ के लिए या फिर 30 डेज़ के लिए या फिर सेलेक्ट एनी डेज़, यानी आप किसी भी डेट्स के लिए यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम 30 डेज़ के लिए यहाँ पे निकालेंगे। तो 30 डेज़ पे निकालने के लिए यहाँ पे अब हम गेट बिल बाय ईमेल पे क्लिक। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें हमें ईमेल एड्रेस देने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ब खुद हमारे ईमेल एड्रेस को ले लेता है। तो यहाँ पे हमारा ईमेल एड्रेस पहले ही आ चुका है कि इस ईमेल एड्रेस पे आपका जो बिल है वो पहुंच जाएगा। तो हम गेट बिल पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों अब हम चेक कर लेते हैं अपने ईमेल एड्रेस पे। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ मेल आई है हमारे पास, तो हम यहाँ पे चले जाते हैं। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मोबाइल से हमारे पास मेल आ चुकी है और हम इस पर क्लिक करते हैं। और दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको दिख जाएगा यहाँ पे कुछ डिटेल आई है। तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक PDF आ चुकी है, तो हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे पास यहाँ पे सारी डिटेल आ चुकी है इस नंबर की कि ये एयरटेल का नंबर है, ऐसे ऐसे सभी डिटेल यहाँ पे आ चुकी हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है हमें यहाँ पे डिटेल मिल चुकी है कि कौन सा नंबर है, किस टाइम पे। तो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ जिससे आपको थोड़ा साफ दिख जाए यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे जो है डेट दी गई है, यहाँ पे टाइम दिया गया है किस टाइम पे, यहाँ पे नंबर दिए गए हैं, सभी नंबर हैं। और यहाँ पे नाम दिया गया है कि उनका नाम फ़ोन में किस नाम से सेव है। और यहाँ पे दोस्तों फ्रॉम और यहाँ पे ड्यूरेशन और सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। तो ये 30 डेज़ की पूरी डिटेल यहाँ पे आ चुकी है। आप देख सकते हो यहाँ पे दो पेज बन चुके हैं और पूरी 30 डेज़ की यहाँ पे डिटेल आ चुकी है। तो दोस्तों आप ऐसे ही किसी भी नंबर की सभी डिटेल यानी कॉल हिस्ट्री आप निकाल सकते हैं और यहाँ पे सारी डिटेल उसकी हिस्ट्री पूरी यहाँ पे आ जाती है उस नंबर की। तो आप किसी भी नंबर की निकाल सकते हैं, लेकिन वो नंबर आपके फ़ोन में होना चाहिए या फिर आपको उस नंबर को वेरीफाई करवाना पड़ेगा इस मोबाइल नंबर में। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। और इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और दोस्तों हमारी हर रोज़ सुबह 11:30 बजे और शाम को 8:30 बजे एक टेक वीडियो आती है, तो उसे देखना मत भूलिएगा। और दोस्तों हमारे घंटी वाले बटन को दबाकर आप हमारे लेटेस्ट टेक वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।